Trade with Kamran Bawany. क्या आप स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्ट करके पैसा कमाना चाहते हैं? तो हमारे ग्रुप को ज्वाइन करें। हम आपको देंगे बर वक्त और बेहतरीन मशवरे। हमारे पास अकाउंट खोलने और ग्रुप ज्वाइन करने के लिए इन WhatsApp नंबर पर राब्ता करें। Kamran Memon Bawany zero three four five eight two six double four double nine.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम ऑल मेंबर्स, मैं Kamran Memon Bawany हूँ। आप देख रहे हैं यूट्यूब का चैनल सो क्लेम या ब्लेम नहीं है। आज का हमारा टॉपिक होगा कि Diverting Mind Hasil क्या होगा। बड़ी खबर भी आ गई, इसके ऊपर हम बात करेंगे। कल के वीलॉग के अंदर आ, बताया गया था कि मार्केट ओवरसोल्ड है और मार्केट रिबाउंड करेगी। आज मार्केट ने एक गुड रिबाउंड किया, 306 पॉइंट प्लस तक गई, चौसठ हज़ार फोर्टी थ्री का मार्केट ने हाई बनाया। स्टार्टिंग थोड़ी नेगेटिव हुई थी लेकिन पॉजिटिव गई मार्केट। और फिर आ, मार्केट में हमने देखा कि प्रॉफिटिंग का सिलसिला रहा, मार्केट आपकी एक डल एक्टिविटी के साथ परफॉर्म करती रही, वॉल्यूम्स भी आपके थोड़े से लो हो गए थे। और इसके बाद आ, मार्केट फाइनली हमने देखा कि मार्केट चार सौ सैंतालीस पॉइंट लो बना के तिरसठ हज़ार दो सौ नब्बे कल का भी लो ब्रेक किया मार्केट ने और मार्केट क्लोज रही तिरसठ हज़ार पाँच सौ सड़सठ की तरफ एक सौ सत्तर पॉइंट माइनस के साथ। वॉल्यूम में स्लाइटली इजाफा हुआ 420 मिलियन के वॉल्यूम्स में, जो कल के वॉल्यूम से स्लाइटली ज़्यादा थे, 407 मिलियन के वॉल्यूम्स कल हुए थे। Diverting Mind के हवाले से अगर हम बात करें तो मार्केट में पिछले 17 दिन से अगर देखा जाए तो मार्केट एक यानी एक लेवल में मूव कर रही है। Market slowly gradually lower lows बना रही है, लेकिन मार्केट स्लो स्लो परफॉर्म कर रही है। मार्केट में कुछ SECTORS एक्टिव होते हैं, जैसे कि आज हमने देखा कि मेन बोर्ड के SECTORS आपके एक्टिव नहीं थे, लेकिन साइड बोर्ड के एक्टिव जो स्टॉक्स थे वो एक्टिव होते हुए नजर आए। तो माइंड को बेसिकली डाइवर्ट किया जा रहा है। इसको मजीद हम बताएंगे टेक्निकल ग्राफ के ऊपर कि मार्केट में Diverting Mind किस तरह से किया जा रहा है और उसके उसका नतीजा क्या हासिल होगा। आ, सबसे अगर हम देखें top volume leader, top gainers, decliner आपके स्क्रीन के ऊपर है। इनमें प्राइस के हिसाब से, वॉल्यूम के हिसाब से काम हुआ। Sector wise commercial bank top पे रहे 91 पॉइंट, फर्टिलाइजर सेकंड नंबर पे, इंजीनियरिंग, इन्वेस्टमेंट बैंक, जबकि डिक्लाइन साइड पे power generation, cement sectors, technology, refineries, इनमें हमने गिरावट देखी। इसके साथ ही अगर हम देखें तो आज की सबसे बड़ी खबर जो कि आ चुकी है कि आईएमएफ और पाकिस्तान के दरमियान मुआहिदा हुआ था, यानी कि जो मामला हुए थे और जिसमें 70 करोड़ डॉलर की दूसरी किस्त यानी हासिल होना थी, अल्हम्दुलिल्लाह वो किस्त हासिल हो चुकी है। पाकिस्तान के रिजर्व में इजाफा होगा और देखा जाए तो ये हमारी केयर टेकर गवर्नमेंट और आर्मी चीफ मुसलसल मेहनत कर रहे हैं और हमारे रिजर्व को भी बढ़ा रहे हैं और हमारे देखा जाए तो चीज़ों को बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं। तो आईएमएफ के बोर्ड ने गुज़िश्ता हफ्ते इक़्तिसादी जायज़े की मंजूरी दी थी और पाकिस्तान को आईएमएफ से जारी रकम एक अशारिया नौ अरब डॉलर होगी। आखिरी इक़्तिसादी जायज़े के बाद पाकिस्तान को मज़ीद एक अशारिया एक अरब डॉलर मिलेंगे, ये यानी कि बाद में मिलेंगे। तो ओवरऑल सत्तर करोड़ डॉलर रिसीव हो चुके, जो कि ये हमारी मईशत के लिए बहुत अच्छा है। अच्छा, ईरान और पाकिस्तान के हवाले से थोड़े से मामला यानी ख़राब चल रही है, क्योंकि ईरान की तरफ से तीन मिसाइल यानी कि हुए थे और पाकिस्तान का ईरान से अपने सफ़ीर को वापस बुलाने का फैसला, जबकि पाकिस्तान से भी ईरानी सफ़ीर को जाने का कह दिया गया। जब तक ये मामला थोड़े चलेंगे तो ये थोड़ी सी अनसर्टेनिटी रहेगी। आईटी सेक्टर के हवाले से बड़ी गुड न्यूज़ है कि तेरह परसेंट की ग्रोथ हुई नवंबर के मंथ में और फिर सत्रह परसेंट की ग्रोथ हुई नवंबर के यानी एंड में, और दिसंबर तक अगर हम देखें टोटल साठ दिन के अंदर देखें तो तीस परसेंट की ग्रोथ हुई है आईटी SECTORS के अंदर। आईटी SECTORS के अंदर अब तक 300 मिलियन यानी कि डॉलर की एक्सपोर्ट हो चुकी है जो क्रॉस कर चुके हैं, और मजीद यानी एक्सपोर्ट यानी मजीद एक्सपोर्ट में इजाफा होगा। तो ये सबसे बड़ी खबर है। ये भी खबर अच्छी है आईटी SECTORS के लिए कि आने वाले दिनों में ये SECTORS आपका बेहतर होगा। पाँच माह में गारमेंट्स पैदावार में बीस फीसद से जायद का इजाफा हो चुका है, तो ये ये भी यानी पॉजिटिव खबर है। जबकि नवंबर 2023 में सनती पैदावार में तीन अशारिया तिरसठ फीसद इजाफा हुआ। ये सारे यानी यानी कि देखा जाए तो ये फिगर्स आ रहे हैं, पॉजिटिव फिगर्स आ रहे हैं। टैक्स एमनेस्टी स्कीम दी जा रही है 2024 के लिए, जो टैक्स नेट में नहीं उनको एक फ़ायदा होगा इससे, और टैक्स नेट का हुजम यानी कि बढ़ेगा और बेहतर होंगे। साजगार के हवाले से अगर देखा जाए तो यानी कि वन चार्ज रक्षा जो है वो यानी आ चुका है और ये साजगार के लिए पॉजिटिव है। ब्लूमबर्ग की तरफ से एक गुड न्यूज़ थी कि पाकिस्तान में शरह सूद सात फीसद तक कम हो सकती है। 2024 की पहली सेमाही में पाकिस्तान में महंगाई औसतन 25 फीसद से नीचे हो जाने हो जाने का तवक्को है, ब्लूमबर्ग की पेशगोई यही है। सेकंड नंबर पे ब्लूमबर्ग ये भी एक्सपेक्ट कर रहा है कि महंगाई जो है वो कम होते होते दस फीसद तक यानी के करीब हो जाएगी, तो ये पॉजिटिव न्यूज़ है। और सेकंड पॉजिटिव न्यूज़ देखें तो सीईओ बैरिक गोल्ड ने यानी रेकोडिक के हवाले से देखा जाए तो पाकिस्तानियों के लिए बड़ी खुशखबरी है, जिसमें तांबे के और गोल्ड के यानी कि अच्छे खासे ज़खायर यानी कि यानी मिलना शुरू होंगे। Oil and gas firm to be allowed to sell 50 percent gas to private sectors, ये ऑयल एंड गैस SECTORS के लिए अच्छी खबर है और इंडस्ट्री के यानी प्राइवेट सेक्टर के लिए अच्छी खबर है। बाकी ये कि स्टेट बैंक ने कुछ रेस 157 अशारिया fifty three billion through PIB auctions के जरिए यानी कि रेस किया, जिससे लिक्विडिटी की जो मामला थे वो थोड़े से कम होंगे। इसके अलावा अगर हम देखें तो पाकिस्तान का जो करंट अकाउंट सरप्लस हुआ है 397 मिलियन से पाँच माह के बाद, यानी कि अच्छा हाई साइड पर यानी कि प्लस हुआ है। ये बहुत अच्छी यानी कि ये भी खबर यानी कि बहुत अच्छी है। इसके साथ ही अगर हम जैसे कि बात करें इंटरनेशनल मार्केट की तरफ, तो इस वक्त इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड OIL आपका ट्रेड कर रहा है सेवेंटी वन ट्वेंटी नाइन सेंट के पास, क्योंकि क्रूड OIL डाउन साइड की तरफ है एक dollar twenty three cent. Crude oil आपका बेसिकली देखा जाए तो रोल ओवर वीक है और 18 तारीख रोल ओवर है, जिसकी वजह से क्रूड OIL की 75 का हाई लिया था, वहां से फिर डिक्लाइन हुआ है। Crude oil crude oil roll over के बाद इसमें इंप्रूवमेंट आ सकती है। फिलहाल क्रूड OIL अगर 70 का लेवल ब्रेक करता है तो डिक्लाइन है, वरना अदरवाइज 72 से लेकर 74 तक जा सकता है। Gold silver आपके इनमें गिरावट हुई थी twenty three twenty two eighty तक, सेवेंटी तक, और सिल्वर दोबारा रिबाउंड कर गया तेईस डॉलर तक, जबकि गोल्ड भी आपका दो हज़ार तीस के पास चला। gold silver आपके बाउंस बैक कर जाएंगे क्योंकि कल डॉलर में इजाफा हुआ था जिसकी वजह से इनमें थोड़ी सी गिरावट हुई थी, लेकिन डॉलर में अब गिरावट एक्सपेक्टेड है और आपके gold silver यानी कि अप हो सकते हैं। इसके इसके अलावा अगर हम
रेजिस्टेंस लेवल में अगर हम देखें तो 63,794 हमारा रेजिस्टेंस लेवल है और तिरसठ हज़ार तीन सौ इकतालीस हमारा सपोर्ट लेवल है। और मार्केट इस वीक के हिसाब से अगर हम देखें तो छः सौ चौंसठ पॉइंट ओवरसोल्ड की साइड पे यानी कि मार्केट परफॉर्म कर रही है। जबकि अगर हम साल के हिसाब से देखें तो दस हज़ार नौ सौ इक्यावन पॉइंट मार्केट ओवरबोट की साइड पे परफॉर्म कर रही है।
इसके अलावा अगर हम बात करें तो यूएई की तरफ से भी कंफर्मेशन आ चुकी है कि UAE confirm roll over of its two deposit one billion each place with State Bank of Pakistan, यानी कि यूएई की तरफ से जो खबर आना थी अल्हम्दुलिल्लाह वो भी खबर आ चुकी है और स्टेट बैंक की तरफ से भी यानी कि देखा जाए तो अमाउंट रिसीव होने के शवाहिद सामने आ रहे हैं। तो ये सारी पॉजिटिव यानी कि खबरें हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें मार्केट के हवाले से, यानी कि टेक्निकल ग्राफ के हिसाब से अगर हम बात करें तो टेक्निकल ग्राफ के हिसाब से ओवरऑल अगर देखा जाए तो देखिए आपके सामने स्क्रीन के ऊपर कल भी हमने ये चार्ट शो किया था और कल परसेंटेज जो थी हमारी तकरीबन 47% थी और इस वक्त मार्केट ने आज थोड़ा प्लस होकर फिर मार्केट ने डिक्लाइन किया और मार्केट इस वक्त 46% के करीब ट्रेड कर रही है। मार्केट ब्रेकआउट के करीब है। अगर ब्रेकआउट का लेवल मार्केट ब्रेक कर देती है लाइक चौंसठ हज़ार तीन सौ का लेवल, दो सौ का लेवल जो कि पहले पैंसठ हज़ार तीन सौ था, अब चौंसठ हज़ार तीन सौ का लेवल ब्रेक हो जाता है तो मार्केट एक अच्छी रैली की तरफ मूव कर जाएगी, लाइक पैंसठ हज़ार से लेकर अड़सठ हज़ार तक भी मूव कर सकती है अगर चौंसठ हज़ार तीन सौ का लेवल मेंटेन कर लेती है। और सपोर्ट लेवल में जैसे कि साठ हज़ार आठ सौ का लेवल यानी मार्केट का सपोर्ट लेवल है। अच्छा, टेक्निकल चार्ट के हिसाब से अगर हम मार्केट की मूव देखें तो सबसे पहले आपके सामने एक स्क्रीन है, यानी कि स्क्रीन शॉट है, आप इसको देखेंगे तो इसमें आपको क्लियर एक डायरेक्शन मार्केट की पता चलेगी। मार्केट में अगर हम देखें तो देखिए मार्केट आपकी ओवरऑल अगर हम देखें तो मार्केट ने हाई लेवल टेस्ट किया था 67,093 का और वहां से मार्केट ने गिरावट की थी लगभग अट्ठावन हज़ार सात सौ अट्ठावन तक। तो अगर हम टाइम फ्रेम के हिसाब से देखें तो मार्केट में रिबाउंड बनता था और मार्केट ने छह हज़ार साढ़े छह हज़ार पॉइंट का कुछ रिकवरी भी दी और मार्केट तकरीबन आपके पैंसठ हज़ार के करीब आ गई। लेकिन अगर हम एक्चुअल देखें तो मार्केट की जो नेक्स्ट बॉटम सपोर्ट बनती है वो बासठ हज़ार चार सौ बनती है और मार्केट के जो नेक्स्ट टॉप बनता है पिचहत्तर हज़ार बनता है, जबकि मार्केट की जो रेंज होगी वो पैंसठ हज़ार से लेकर सत्तर हज़ार की रेंज होगी। आ, इस ग्राफ का मतलब यही है कि मार्केट अपना एक बॉटम जो कि अट्ठावन हज़ार सात सौ अट्ठावन बना चुकी है, अगर मार्केट बासठ हज़ार चार सौ के अलावा ब्रेक नहीं करती और उससे ऊपर ट्रेड करती है तो मार्केट के पास पोटेंशियल है कि मार्केट आपकी पैंसठ हज़ार से लेकर सत्तर हज़ार और मैक्सिमम सेवेंटी फाइव थाउजेंड का लेवल भी अचीव कर सकती है। लेकिन अगर बासठ हज़ार चार सौ का लेवल ब्रेक हो जाता है तो चैनल ब्रेक हो जाएगा, फिर ये टारगेट्स अचीव नहीं होंगे। तो ओवरऑल ये पिक्चर दिखाने का मकसद यही था कि मार्केट आपकी डल इसी वजह से रखी जा रही है। और अगर हम इसको थोड़ा सा डे के चार्ट के ऊपर देखें तो पिछले सत्रह दिन से यानी कि फर्स्ट जनवरी को मार्केट ने एक अच्छा खासा गेन किया था। तकरीबन अगर देखा जाए तो 2200 पॉइंट का मार्केट ने गेन किया था। उस 2200 पॉइंट के बाद हमने देखा था कि तकरीबन 17 दिन हो गए, 16 दिन हो गए, मार्केट आपकी एक रेंज बाउंड परफॉर्म कर रही है, एक यानी कि डल एक्टिविटी के साथ परफॉर्म कर रही है। मार्केट में कुछ स्क्रिप्ट में इजाफा भी हो रहा है, कुछ स्क्रिप्ट कम भी हो रहे हैं। आज साइड बोर्ड स्टॉक्स जैसे कि आज परफॉर्म करते हुए नजर आए, इंडस मोटर, एटलस बैटरी, यानी कि देखा जाए तो बहुत सारे ऐसे साइड कॉर्नर स्क्रिप्ट थे जिनमें पॉजिटिव एक्टिविटी थी, तो जबकि मेन बोर्ड के आइटम थे वो आपके थोड़े से डल थे, नेगेटिव थे। तो पिछले 16 दिन से मार्केट में एक डल एक्टिविटी रखी जा रही है, माइंड को डाइवर्ट किया जा रहा है। माइंड को डाइवर्ट इसलिए किया जा रहा है कि लोग ऐसे में जो बहुत सारे फ्यूचर लिवरेज पे होते हैं वो पैनिक हो जाते हैं, ऑफलोड कर जाते हैं। बहुत से जो डिलीवरी वाले होते हैं वो भी जैसे कि यानी कि गलत फैसले ले लेते हैं, उनको ये लगता है कि मार्केट नहीं चल रही, फिर उनको इनसाइड जो न्यूज़ मिल रही होती है, जैसे कि पॉलिटिकल साइड पर आपको अनसर्टेनिटी की न्यूज़ मिल रही है, फिर इलेक्शन के हवाले से एक कंफ्यूजन है कि इलेक्शन से पहले निकल जाना चाहिए, इलेक्शन के बाद निकलना चाहिए, या इलेक्शन के दौरान कोई मामला ख़राब ना हो जाए। फिर इसके अलावा और भी अनसर्टेनिटी की न्यूज़ मिल रही होती है। लेकिन याद रखें कि मार्केट इस वक्त आपकी यानी कि देखा जाए तो कंसोलिडेशन फेज के अंदर है, और जैसे कि मैंने आपको अभी पिक्चर दिखाई बासठ हज़ार चार सौ का लेवल, मार्केट अगर इसको सस्टेन करती है तो मार्केट के पास पोटेंशियल है कि मार्केट पैंसठ हज़ार से सत्तर हज़ार का लेवल भी चेस कर सकती है, क्योंकि मार्केट ने अभी एक टॉप रखा है, मार्केट ने अभी सेकंड टॉप नहीं रखा, या तो सेकंड टॉप की जगह है या डाइवर्जन की जगह है मार्केट के अंदर। देन उसके बाद मार्केट में नो डाउट गिरावट हो सकती है, लेकिन उससे पहले जगह अच्छी खासी है। जैसे कि पहले लास्ट वीक के अंदर भी हमने आपको बताया था कि जब मार्केट नया हाई बना यानी रिकवरी की तरफ जारी होगी तो उसमें नए हाई बनेंगे, जिसमें ऑटो सेक्टर में होंडा का नया हाई बना टू एटी नाइन का हाई बना, ऑलमोस्ट दो सौ नब्बे के करीब का हाई बना। जबकि पिछले वीक के अंदर अगर हम देखें तो ऑटो में होंडा आपका दो सौ बारह, दो सौ पंद्रह के करीब चल रहा था, तो दो सौ नब्बे तक गया। तो इस वक्त अगर हम स्टॉक मार्केट की पोजीशन देखें तो स्टॉक मार्केट आपकी यानी कि कंसोलिडेशन फेज में चल रही है। बासठ हज़ार चार सौ बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, अगर ये ब्रेक होगा तो मंदी हो जाएगी, अगर ये ब्रेक नहीं होता तो मार्केट के पास जगह है पैंसठ हज़ार से लेकर सत्तर हज़ार तक की जगह है। लेकिन अगर आप इसी चीज़ को जरा शॉर्ट ग्राफ के हिसाब से देखें, जैसे कल की मूव के हवाले से देखिए, आज भी हमने मूव देखी, मार्केट की बहुत नैरो मूव रही, यानी बहुत छोटी मूव रही, और उस मूव में हमने देखा कि मार्केट ने एक हाई भी दिया और फिर मार्केट ने एक गिरावट भी दी। देखिए फिर बाद में मार्केट तिरसठ हज़ार चार सौ से लेकर आठ सौ के दरमियान फिक्स हो गई, इसके दरमियान मार्केट ने कोई लेवल ब्रेक नहीं किया। कल के दिन यही एक्सपेक्टेशन होगी कि तिरसठ हज़ार आठ सौ का लेवल स्टार्टिंग में जैसे मार्केट आके इसको यानी कि ब्रेक कर देती है तो इंशाल्लाह हम देखेंगे कि मार्केट के अंदर पोटेंशियल होगा कि मार्केट चौंसठ हज़ार से लेके चौंसठ हज़ार छः सौ तक या पैंसठ हज़ार तक मूव करेगी। लेकिन जिस तरह की खबरें जो अभी मार्केट के अंदर है कि पाकिस्तान को आईएमएफ से पैसे रिसीव हो गए, यूएई की तरफ से रोल ओवर हो गया, और फिर इसके अलावा जो रिपोर्ट्स आ रही है ब्लूमबर्ग और दूसरी तरफ से, तो इंशाल्लाह एक्सपेक्टेशन है कि कोई अच्छी रैली की तरफ, कोई अच्छी गैप ओपनिंग हो सकती है मार्केट के अंदर और मार्केट जो इतने दिनों से रुकी हुई थी एक अच्छा बाउंस बैक दे सकती है। तो घबराने वाली बात नहीं है, जो पोजीशन है आप होल्ड रखें। हाँ, लेवरेज एंड फ्यूचर के अंदर कम से कम पोजीशन रखें, क्योंकि हम लेवरेज एंड फ्यूचर को सपोर्ट इतना नहीं करते जितना डिलीवरी के अंदर काम करने का हम सपोर्ट करते हैं। तो डिलीवरी एंड फ्यूचर में क्या होता है कि बंदा यानी आप होल्ड भी कर सकते हैं और थोड़ा सा रिकवरी की तरफ भी आ, यानी कि आ सकते हैं। इसके अलावा कल भी हमने कुछ स्टॉक्स दिए थे, अल्हम्दुलिल्लाह उनके टारगेट्स अचीव हुए और आ, जो आ, देखा जाए तो स्पेशल ग्रुप में भी टाइम बाय टाइम हम स्टॉक्स को बता रहे होते हैं कौन से स्टॉक परफॉर्म करने वाले, किन स्टॉक्स में तेजी है, इस तरह को रिकमेंड कर रहे होते हैं। स्पेशल ग्रुप से जुड़ने के लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं मेरी टीम को, मेरी टीम आपको स्पेशल ग्रुप में ऐड करेगी। कल के लिए कुछ स्टॉक्स हैं, इनको देखा जा सकता है, ये स्टॉक्स कल भी मूव कर सकते हैं। इसके साथ साथ आ, यानी घबराने वाली बात नहीं है, पैनिक वाली बात नहीं है। ठीक है जी, शुक्रिया। Kamran Memon Bawany, अल्लाह हाफिज़।